ह्याएब एक है अपने बैक वाले पार्ट में ये जिप आच करने वाले हूं तो चलिए पहले आन इसकी मार्किंग कर लेते हैं मैं इसे इस तरीके से फोल कर लूँगी और यहाँ पर इस तरीके से मार्क कर लूँगी सेंटर पॉंट पर हमें नीची की तरफ पूरा लाइन से इस तरीके से मार्किंग कर लेना है हम यहाँ पर दोनों तरफ पहले सिलाई लगा लेंगे इसके बाद इसे बीच में से कट करेंगे मैंने यहाँ पर सिलाई लगा लिये अब हम इसके सेंटर में यहाँ से कट कर लेंगे अब दोनों पार्ट को अलब कर लेंगे मैंने यहां पर दोनों तरफ टू टू लाइन्स की मार्किंग कर ली है इसी पर हम सिलाई लगाएंगे अपने जिप की यह हमारा सीधा जिप है इसे हम इस तरीके से उल्टी तरफ करते हुए अंदर के तरफ सिलाई लगाएंगे यहां पर टू लाइन्स की इसी तरीके से आमी से भी, प्लेस कर लेंगे इसे हम इस तरीके से अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे इस तरीके से हम इस साइड भी अपनी जिप को अटैच कर लेंगे हम पहले अपने जिप को इस तरीके से खोल लेंगे इसके बाद अपने जिप को सीधे पे सीधा इस तरीके से रखते हुए यहाँ पे भी हम सिलाई लगा लेंगे मैंने यहाँ पे दोनों तरफ सिलाई लगा लिये हमारा जिप लगा के हो चुका है अब हम यहाँ पे अपने गले की तरफ पट्टी लगाएंगे मैंने यह पट्टी कर लिये यह मैंने वन इंच की कट किये अब हम अपने पट्टी को फोल्ड करते हुए यहाँ पे रखते हुए सिलाई लगाएंगे हम इसे इस तरीके से अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे अब हम सिलाई लगाएंगे हम यह एक्स्टर जिप को कट कर लेंगे अब हम इस पर दाप की सिलाई लगाएंगे हम इसे अंदर की तरफ फोल्ड करके इसके उपर भी एक दाप की सिलाई लगा लेंगे हम ने यहां पर उपर की तरफ दाप की सिलाई लगा लिए अब हम इसे अंदर की तरफ इस पल्टी करते हुए यहां पर इसे पूरे में सिलाई लगा लेंगे हमने यहां पर सिलाई लगा लिए इसी तरीके से हम यहां पर अपनी पट्टी अटैच कर लेंगे हम यहां पर पट्टी अटैच कर लिए हमारा जिप लगा के हो चुका है हम यह एक्स्ट्रा जिप यहां पर कट कर लेंगे अगर आपको इस गाउन की वीडियो देखनी है तो मैं इसकी लिंक आपको मेरे डिस्प्शन बाक्स में दे दूंगी आप महां पर देख सकते हैं मै लाइक शिर और सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा और कमेंट सेक्शन में पताएगा आपको मेरे डिस्प्राइब कैसे लगी थैंक्स पर वाचिंग